नमस्कार मित्रों, मैं हूँ दिपेंदर सिंग राठोड और कृष्णा अकेडमी अजमेर की तरफ से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है तो मित्रों, हम अपनी पिछली कक्षाओं के अंदर, पिछली वीडियो के अंदर, हमने गती वाला portion physics के अंदर खतम किया था ठीक है friends, एक अच्छा topic मैंने physics का लिया था, जो था आपका motion वाला, गती वाला इसी तरीके से, आज हम एक बड़ा interesting topic लेने जा रहे हैं, जो हमारे constable के अंदर भी है, पटवारी के अंदर भी और read के syllabus में भी है तो ये कैसा common topic लेते हैं, जो आपको अच्छा भी लगएगा पढ़ने के अंदर और अपने exams के अंदर भी है तो आज का हमरा जो topic है, वो biology का topic है, और वो है आपका digestive system यानि पाचन तंत्र तो अब हम पाचन तंत्र के बारे में अध्यन करेंगे, digestive system के बारे में अध्यन करेंगे तो friends, क्या होता है पाचन तंत्र? क्या digestive system होता है? उसके वारे में पढ़ने से पहले मैं आपको एक word बताता हूं कि आखिर ये word है एक पाचन इस पाचन का मतलब क्या है? इस digestion का मतलब क्या है? पाचन याणि digestion याणि हूता क्या है? तो देखो पाचन बौअड का मतलब क्या होता है हम बोजन जो खाते हैं उन बोजन के अंदर मुख्य रूप से किस-किस के अणू होते हैं हम जो भी बोजन खाते है उसके अंदर 3 प्रकार के अणू होते हैं very important ध्यान रखना आज से हमारे बोजन के अंदर तीन प्रकार के अणू होते हैं कौन कौन से होते हैं? सुनना सबसे पहला होता है आपके पास कार्बो हाइड्रेड पहला होता है कार्बो हाइड्रेड दूसरा होता है वसा और तीसरा होता है प्रोटीन तो कार्बो हाइडरेड होता है वसा होता है और क्या होता है आपका प्रोटीन तो हमारे बोजन के अंदर मुख्य रूप से तीन प्रकार के अणू होते हैं एक होता है कार्बो हाइडरेड एक होता है प्रोटीन और एक होता है आपका वसा अब क्या होता है इन बोजन के अंदर ये तीन प्रकार के जो अनू होते हैं तीनों अनू होते हैं जटिल तीनों के तीनों प्रकार के अनू कैसे होते हैं जटिल अनू होते हैं इन बोजन के जटिल अनू को सरल अनू में तोड़ने की जो प्रकिरिया कहलाती है वो क्या कहलाती है आपके पास पाचन तो पाचन का मतलब क्या होता है भोजन के अंदर उपस्तित जटल अनुओं को सरल अनुओं में तोड़ने की प्रकिरिया पाचन कहलाती है ठीके फेंड्स और वो जटल अनुओं होते कौन से है कार्बो हैड्रेड होता है वसा होता है और क्या होता है आपके पास प्रोटीन होता है तो भोजन के जटिल अनुओं को सरल अनुओं में तोड़ने की प्रकिरिया क्या कहलाती है पाचन कहलाती है अब इस पाचन की किरिया के अंतरगत इन कार्बो हैड्रेड के अंदर वसा के अंदर प्रोटीन के अंदर इनको किन में परिवर्तित किया जाता है यह अपन बाद में देखेंगे आपसे अगर कोई पूछ ले कि बताओ पाचन की परिवाशा क्या होती है तो क्या बोलोगे बोजन में उपस्ति जटिल अनुओ जैसे कार्बोएडरेट वसा प्रोटीन जाएगा उस तंतर का नाम क्या है आपके पास उस तंतर का नाम है पाचन तंतर तो जिस तंतर के अंतरगत हमारा शरीर इन जटिल अनुओं को सरल अनुओं में तोड़ेगा वो तंतर कौन सा होगा आपका पाचन तंतर होगा और हमार को इस पाचन तंतर के बारे में ही पढ होगी और पाचनतन्तर के उपर होगी तो फ्रेंस पढ़ते हैं कि आखिर यह पाचनतन्तर क्या होता है। sentences हैं 25 पढडने से पहले doable is पाचनतंत्र जो होता है वो इस कार्बो हाइड्रेड को किसमें बदलता है कार्बो हाइड्रेड को पाचनतंत्र बदलता है गलुकोस के अनुओं में गलुकोस के छोटे छोटे अनुओं के अंदर पाचनतंत्र के दौरा कार्बो हाइड्रेड को परिवर्तित किया जाता है द वसा को किसमें चेंज किया जाता है वसीय अमलों में परिवर्थित किया जाता है इसी के साथ तीसरा होता प्रोटीन और इस प्रोटीन को किसमें परिवर्थित किया जाता है प्रोटीन को चेंज किया जाता है अमीनों अमलों के अंदर तो सबसे important question यही से बन जाता है पहला कि पाचन तंतर के अंतरगत यह जटी लगनों होते हैं carbohydrate इसको किसमें परिवर्थित किया जाता है glucose के अंदर वसा को किसमें चेंज किया जाता है वसी अमलो के अंदर fat को fatty acids के अंदर और proteins को किसमें चेंज किया जाता है amino acids यानी amino amino अमलो के अंदर चेंज किया जाता है तो यह हमारा पाचन तंतर का कार रही होता है ठीक है friends तो हमने पाचन की परिवाशा पढ़ लिए हमने पाचन तंतर की परिवाशा पढ़ लिए अब अब अपन जो पढ़ेंगे वो अब देखेंगे कि यह पाचन तंत्र आखिर वर्ग कैसे करता है और कितने भाग होते हैं इस पाचन तंत्र के ठीक है friends तो अब जो हमारा next portion रहेगा वो हमारा रहेगा मनुश्य का पाचन तंत्र तो मनुश्य का पाचन तंत्र हमें पढ़ना है तो देखिए friends ये हमारे शरीर का जो पाचन तंत्र होता है ये दो भागों में बटा होता है हमारे शरीर का पाचन तंत्र जो होता है कितने भागों में बटा होता है दो भागों में बटा होता है कौन-कौन से देखिए ध्यान से शरी का पाचन पंत्र सबसे पहला जो भाग होता है वो होता है आहार नाल सबसे पहला भाग होता है आहार नाल और दूसरा जो भाग होता है वो होता है आहार ग्रंतिया तो पहला भाग तो होता है आहार नाल और दूसरा भाग क्या होता है आहार गंतिया तो हमारे शरीर का पाचन तंत्र दो भागों बठा होता है एक बार देखते हैं वापस कौन- पहला तो होता है आपका आहार नाल और दूसरा कौन सा होता है दूसरा होता है आहार गरंतिया तो मानव शरीर का पाचन तंत्र दो भागों में बटा होता है एक तो होता है आहार नाल और एक होती है आहार गरंतिया अब देखिए फ्रेंड्स आहार नाल जो होता है आहार नाल और आगे भागों में बटी होती है कौन कौन सी, सबसे पहला भाग होता है आहर नालका, वो होता है मुख गुआ, तो आहर नालका सबसे पहला भाग कौन सा है, मुख गुआ ठीक है फ्रेंड्स, आहर नालका सबसे पहला भाग है, मुख गुआ दूसरा भाग, आहर नालका होता है ग्रास नली तीसरा भाग क्या होता है friends ग्रास नली होता है चौता भाग जो होता है जिसको अपन आहार नली भी बोलते हैं ग्रास नली चौता भाग होता है अमाश्य चौता भाग आपके पास होता है अमाश्य होता है ठीक है friends अगला अगला भाग होता है आपका आत और इस आत के अंदर आपके पास आती है दो चीजे दो भाग होते हैं इस आत के भी आत का पहला भाग होता है छोटी आत और आत का दूसरा भाग होता है बड़ी आत तो आहार नाल कितने भागों में बटी होती है पाचन तंत्र सबसे पहले दो भागों बटा होता है पहला भाग है आहार नाल आहार नाल कित्ते भागों में मुख गुवा, ग्रसनी, ग्रासनली, अमाश्य और आत आत दो भागों में बटी होती है एक तो छोटी आत और एक कौन सी होती है बड़ी आत इसी प्रकार आहार गरंथियां क्या होती है आहार गरंथियां ऐसी गरंथियां होती है जो पाचन में सहयक होती है ऐसी गरंथियां हमारे शरीर के अंदर दो तीन प्रकार की गरंथियां पाई जाती है बहिस्त्रावी गरंथियां अंतैस्त्रावी ग्रंथिया और मिश्रित ग्रंथिया अब आहार ग्रंथिया वो है आगे अपन ग्रंथियों वाले टॉपिक में पढ़ेंगे लेकिन आहार ग्रंथिया ऐसी ग्रंथिया है जो हमारे शरीर के अंदर काम आती है पाचन के क्रिया के अंतरगत और वो तीन परका यानि लार गरंथियां, तो तीन प्रकार की गरंथियां हमारे शरीर में पाचन की करिया के अंतरगत काम आती है, यकरत गरंथी, अगनाश्य गरंथी और आपके पास लार गरंथी, ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तीन गरंथियां हमारे शरीर के अंतर काम आती है, इसी के साथ अ आहार नाल कितने भागों बटी होती हैं, आहार नाल मुखगुआ, ग्रसनी, ग्रासनली, अमाश्य और आत, फिर आत दो भागों बटी होती हैं, छोटी आत और बढ़ी आत, इसी प्रकार आहार ग्रंतियां, तीन भागों में बटी होती हैं, तीन यूज आती हैं आहार गंतिय और आपके पास लार गंतियां अब हमें इनी के बारे में डीटेल रूप से पढ़ना है तो आप एक बार इसका स्क्रीन चॉट ले सकते हैं चलिए तो अब अपन इसके आगे पढ़ते हैं सबसे पहला भाग पाचन तंत्र का और वो जो भाग है उसका नाम है आपके पास आहार नाल आहार नाल स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स आहार नाल जो होती है आहार नाल एक लंबी कुंडलित संरचना है हमें सबसे पहले ध्यान रखना है आहार नाल लंबी कैसी संरचना है लंबी कुंडलित संरचना है coiled structure है लंबी कुंडलित संरचना है और इसकी लंबाई कितनी होती है coiled structure कुंडलित संरचना मतलब क्या होती है मैं अभी आपको बताऊंगा आगे चित्र के माध्यम से तो लंबी कुंडलित ऐसे साप होता है वैसे यू साप के तरीके से वनी में संरचना होती है तो लंबी कुंडलित संरचना है इसकी लंबाई कितनी होती है तो length अगर आपसे पूछ ले आहार नाल की लंबाई कितनी होती है तो आहार नाल की लंबाई आप लोग बोलोगे लगबग 6 मीटर से लेके 9 मीटर की बीच में होती है तो आहार नाल की लंबाई कितनी होती है 6 मीटर से लेके 9 मीटर के बीच में इसकी लंबाई होती है चलिए तो आहार नाल एक लंबी कुंडलित सनचना है और इसकी लंबाई कहां से कहां तक होती है 6 मीटर से लेके 9 मिटर के बीच में कितनी भी हो सकती वैरी करती है चलिए अब अपन पढ़ते हैं कि आहार नाल में पाचन कैसे होता है देखो पाचन की जो पूरी प्रकिरिया है जो पाचन तंत्र होता है जो पाचन की किरिया करता है वो पूरी की पूरी प्रक्रिया किसके अंतरगत करता है आहार नाल के अंतरगत करता है आहार ग्रंथिया उसमें सहाइता करती है लेकिन पाचन की पूरी प्रक्रिया होती किसमें आपके पास वो आहार नाल के अंतर होती है चलिए, तो अब अपन अपना पहला topic पड़ेंगे, आहर नाल के अंतरगत जो पहला भागे पाचन में काम आता है पाचन फंतर के अंतरगत पहला भाग आहार नाल का और वो है आपके पास मुख गुःा तो हमारा आज का अभी का पहला topic होगा, मुख गुःा मुक गुवा क्या होती है और कैसे काम करती है पाचन के अंदर उसकी चर्चा करते हैं मुक गुवा अंग्रेजी के अंदर इसको बोला जाता है माउध कैविटी या फिर इसी को बोलते हैं बक्कल कैविटी mouth cavity या बक्कल cavity तो मुख गुवा पहला भाग है जिसको mouth cavity या बक्कल cavity बोलते हैं अब देखिए friends मुख गुवा क्या होती है तो आपको बताते हैं यह हमारा शरीर का पाचन तंतर है इस पाचन तंतर के अंतरगत यह जो पहला भाग है हमारे शरीर के पाचन तंतर के अंतरगत पहला भाग यह जो वाला portion है आपके पास यह कहलाता है मुख गुवा mouth जिसको आप बोलते हो तो मुख गुवा आपके पास यह वाला portion है सबसे पहला भाग यह मुख गुवा कहलाता है इस मुख गुवा के अंतरगत क्या-क्या होता है उसकी चर्चा अपन देखेंगे तो आपको चित्र के अंदर दिख रहा होगा ये वाला जो portion है इसको अपन mouth बोलते हैं मुख गुआ बोलते हैं ठीक है friends तो मुख गुआ ये होती है अब मुख गुआ के अंदर मुख गुवा के अंतरगत क्या क्या होता है उसकी चर्चा अपन करते हैं तो मुख गुवा के अंतरगत आप देखना दो भाग मुख्य रूप से हैं हम भोजन को मुख के अंदर रखते हैं तो मुख के अंदर रखते ही आप सबसे पहला काम क्या होता है हम बोजन को मुझ के अंदर रखते हैं तो मुझ के अंदर दो चीजे पाई जाती है जो बोजन के साथ किरिया करती है सबसे पहली तो है आपके पास जीवा जिसको आप बोलते हो जीब सबसे पहली तो है जीवा जीब जिसको बोलते हो आप और जीवा के बाद जो दूसरी चीज है वो आता है हमारे दात तो सबसे पहला portion है तो जीव और दूसरा portion जो है वो क्या कहलाता है आपके दात तो दो भाग है मुख गुवा के अंतरगत जो हमारे बोजन पे किरिया करते है सबसे पहला तो है जीवा और दूसरा क्या है आपके पास दांथ ठीक है तो हम इन दोनों के बारे में पढ़ना है कि मुख गुआ के अंदर का बोजन पे क्रिया दो चीजों दारा होती है एक तो जीवा दारा होती है जीब दारा और एक होती है दांथ दारा ठीक है friends तो अब देखते हैं सबसे पहले तो जीवा क्या काम करती है और आपके पास ये जो दाथ है वो क्या काम करते है उनकी चर्चाबाद में करेंगे सबसे पहला काम ये जो सबसे पहली चीज है वो कौन सी है आपके पास जीवा तो जीवा क्या करती है उसकी चर्चा करते जीवा यानि जीव देखिए फ्रेंट्स जीवा जो होती है जीवा भोजन का टेस्ट बताती है क्या बताती है जीवा भोजन का टेस्ट बताने का काम करती है भोजन का पाचन के अंतरगत जीवा का कोई काम नहीं होता है जीव सिर्फ भोजन का क्या बताती है टेस्ट बताती ह ठीक है फैंट्स, अभी हमने क्या करा है, मैंने आपको बोला है, हम पाचन तंतर के अंतरगत आहर नाल पड़ रहे हैं, आहर नाल का पहला भाग पड़ रहे हैं, और वो पहला भाग जो है, वो है आपके पास मुखगुवा, मुखगुवा के अंतरगत क्या हो रहा है, स्चाइब का पर शेह सबसे पीछे वाला पर्शन है यह सबसे पीछे वाला पॉर्शन जीवा का सबसे पीछे वाला पॉर्शन आपके पास कैसा स्वाद बताता है सबसे पीछे वाला पॉर्शन बताता है कडवा स्वाद तो सबसे पीछे वाला पॉर्शन कैसा स्वाद बताता है जीवा का कडवा स्वाद बताता है कडवे को बोलते हैं बिटर क्या बो बिटर स्वाद बताता है, उसके बाद आता है, कि मद्दे के जो किनारे वाले भाग है, यह भाग, यह भाग कैसा स्वाद बताते हैं, तो मद्दे के जो किनारे वाले भाग है, यह मद्दे के जो किनारे वाले भाग, कैसा स्वाद बताते हैं, मद्दे के किनारे वाले भाग, आपके पास सुवाद बताते हैं खट्टा सुवाद खट्टे को क्या बोलते हैं अपन सोर बोलते हैं तो मध्य के किनारे वाले भाग कैसा बताते हैं खट्टा सुवाद बताते हैं बूजन का उसके बाद आपके पास आते हैं आगे के किनारे वाले भाग ये जो आगे के किनारे होते हैं ये वाले ये आगे के किनारे वाले भाग कैसा बताते हैं तो आगे के किनारे वाले भाग हमें बताते हैं नमकीन स्वाद, कैसा स्वाद बताते हैं, नमकीन स्वाद बताते हैं, नमकीन का मतलब होता है सॉल्टी, कैसा स्वाद बताते हैं, सॉल्टी स्वाद बताते हैं, तो जीब का सबसे पिछला वाला भाग क्या बताता है, कड़ुवा स्वाद बताता है, मद्धे के किनारों वाल नमकीन स्वाद बताता है और सबसे आगे वाला जो सबसे आगे वाला स्वाद है सबसे आगे वाला जो जीब का पार्ट है यह वाला जो पोर्शन होता है यह सबसे आगे वाला पोर्शन क्या करता है सबसे आगे वाला पोर्शन आपके पास बताता है मीठा स्वाद कैसा स्वा किस से अनुभाव होता है सबसे आगे वाले भाग से तो मैंने आपको बोला कि बोजन मुख गुवा में रखते हैं तो सबसे पहला काम होता है जीब का जीब सबसे पहले बोजन का टेश्ट बताती है बोजन को पाचन का कारे नहीं करती है तो जीब का सबसे पिछला भाग क्य जी भाषा में बोल सकते हो sweet test बताता है चलिए friends मेरे इसाब से यह जीवा वाला portion आपको समझ में आया होगा कि जीवा बोजन के test का काम करती है test बताने का काम करती है आप इसका screen shot आराम से ले सकते हैं चित्र के माद्यम से आपको समझ में भी आ गया होगा कि जीवा दौरा बोजन का test किस प्रकार बताया जाता है अब अपन next चीज पर बढ़ते हैं next जो portion है next portion आपका है जीवा के बाद में अगला portion है मुखगवा का दूसरा बाद जो दात होते हैं इनके बारे में पढ़ना है very important portion teeth यानि दात ये क्या करते हैं teeth तो देखो जीवा ने बोजन का test बताया है अब दात क्या करते हैं दात बोजन को काटने का काम करते हैं तोडने का काम करते हैं पीसने का काम करते हैं त तो यहां से पाचन इस्टार्ट होता है, दात भोजन को क्या करते हैं, पीसने का काम करते हैं, तोड़ने का काम करते हैं, ठीक है friends, किस तरीके से, तो देखो, वो तो अपन बाद में देखें, किस तरीके से करते हैं, सबसे पहले अब अपन मनुष्य के दातों के बारे में study करेंगे क्योंकि यह important है आता है इससे question तो मनुष्य के दात कितने परकार के होते हैं यह हमें पता होना चाहिए तो सबसे पहली बात है मनुष्य के जो दात होते हैं वो दो परकार के होते हैं कितने परकार के होते हैं, दो परकार के, कौन-कौन से, एक तो होते हैं आपके पास अस्थाई दात, मनुष्य के पहले दात जो होते हैं, वो कौन से होते हैं, अस्थाई दात होते हैं, अस्थाई दात कितने होते हैं, अस्थाई दात मनुष्य में होते हैं, 20, जिसको आप वैस्क हो जाते हो 18 वर्ष से उपर हो जाते हो तब आपके पास इस्थाई दात होते हैं तो मनुश्य के अंदर दो प्रकार के दात पाई जाते हैं एक तो आस्थाई दात और एक इस्थाई दात पाई जाते हैं तो आस्थाई दात तो होते हैं 20 और इस्थाई दात आपके पा तब तक आपके 28 दात ही रहते हैं 20 वर्ष की उमर तक 20 वर्ष से उपर जब आपके पास अकल डाड आपके आ जाती है तब दात किते हो जाते हैं 32 यह आपके 32 ही होती है पूरी अब देखें फ्रेंड्स क्या होता है अभी UPSC के अंदर एक कोशन पूछा गया था पूछा क्या था मनुष्य के अंदर कुल इस्थाई दातों के संक्या कितनी होती है ओप्शन थे 10, 20, 14 या 12 अब देखो 32 ओप्शन में नहीं था एक्चुली क्या होता है यह अस्थाई दात मनुष्य के अंदर किसमे परिवर्थित हो जाते है इस्थाई दातों में इसलिए basically नए जो इस्थाई दात है कितने जो ओरिजिनल इस्थाई दात कितने 32 में से आप 20 घटाओ के कितने बचे 12 तो जो ओरिजिनल इस्थाई दात है वो है कितने आपके पास 12 है यह 20 इसके अंदर पक्के होके मिल जाते है तो इसलिए आपका आंसर रहेगा 12 अगर आपके पास किस तरीके कोशन आए कि इस्थाई दातों की संख्या कितनी होती है, ठीके फ्रेंट्स मेरे इसाब से आपको इस बात समझ में आई होगी, आप कितने परकार के होते हैं मनुष्ययके में, दो परकार के होते हैं, अभी पाचन के अंदर दातों का कारे की होता है, वह पन आगे नहीं है, हमें क्या पढ़ना है, इस्थाई दांतों के बारे में पढ़ना है, कि इस्थाई दांत क्या होते हैं, तो अब हमारा जो टॉपिक रहेगा, वो रहेगा इस्थाई दांतों के बारे में, तो इस्थाई दांत पढ़ते हैं, अगला टॉपिक है हमारा next, इस्थाई द अब देखिए फ्रेंड्स इस्थाई दात जो होते हैं इस्थाई दातों के संख्या कितनी होती है तो देखिए इस्थाई दात होते चार परकार के कितने परकार के होते हैं इस्थाई दात चार परकार के कौन-कौन से अभी मैं बताता हूं आपको देखे और यह आपको चित्र नजर आरहा देखेंजें इस्थाई दाथ चार प्रकार के होते हैं कौन-कौन से होते हैं देखते हैं सबसे पहला ये मैं आपके लिए ऐसे करते हैं जित्र बना ही लेते हैं तो जादा ठीक रहेगा देखें फ्रेंड्स ये आपके पास मैं मनुश्य के एक जबडे की बात करता हूँ मैं सिर्फ एक जबडे की बात कर रहा हूँ उपर वाला जबडा उसकी बात करता हूँ हमारे टोटल दाथ कितने होते हैं 32 होते हैं तो एक में कितने हो जाएंगे आपके पास, एक जगे आपके पास हो जाएंगे, मेरे इसाप से सोला ही होंगे, तो ये आपके पास सोला दात हो गए, अब हमें इनी के बारे में पढ़ना है, फिर जो होंगे, उपर होंगे, वही नीचे होंगे, तो ये हमने उपर वाले जबडे की बात करी है, अब देखिए, सभी लोग ज्यान से देखिएगा इधर बिलकुल, सबसे पहले, जो आपके आगे के दो दात होते हैं, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एक साइड के बात कर रहा हूँ, ये पूरा उपर वाला जबडा है, और उपर वाले जबडे के आठ इधर हैं, आठ इधर हैं, टोटल सोला दात हैं, आठ इधर और आठ इधर, इस उपर वा हागे के 2 दातों को करतंक नाम दिया जाता है तो आगे के दो दातों को आपके पास नाम को को इंगलिश में कहा जाता है इन सीजर्स क्या बोलते हैं इनसीजर्स बोलते हैं तो आगे कि जो दो दात node रिच्छ बोल दिया करतंक qu envol एक साइड की से बात कर ՝ाजाए पहला वाक होता है इस्थाई दातों का करतंक दात in scissors, अब देखिए friends सभी लोग ध्यान से सुनिएगा मेरी बात अगर मैं बोलू पहला भाग है कृतंक in scissors, कृतंक दातों की संख्या कितनी हो गई, तो सब लोग ध्यान से सुनना, कृतंक है एक जबडे में एक साइड के अंदर दो दात ये कृतंक है आपके पास और एक जबडे में दो है एक साइड में, उधर भी कित्ते होंगे दो, चार हो गए, उपपर चार हो गए नीचे भी कित्ते होंगे, चार तो टोटल कित्ते हो गए आपके पास आठ हो गए, तो कृतंक दातों की संख्या कितनी होती है आठ होती है ठीक है फ्रेंड्स करतंक दातों की संक्या आठ होती है अब एक बाद बताओ इन करतंक दातों का कार्य क्या होता है तो अगर मैं बात करूँ करतंक दातों का कार्य क्या होता है करतंक का कार्य है दातों का कार्य क्या होता है बोजन को काटने का बोजन को तोडने का आप बोजन रखते हो आगे वाले दात तोडते है ना बोजन को तो ये बोजन को क्या करते है छोटे छोटे टुकडों में तोडने का कार्य करते है तो अगर मैं बात बोलू कि करतंक दातो का काम क्या है तो करतंक दातों का कारे क्या है बोजन को तोड़ना तो बोजन को तोड़ने का कारे किसका होता है करतंक दातों का होता है वेरी इंपोर्टेंट है अच्छा कुशन है पूचा आ सकता है सबसे पहले करतंक दातों की संख्या कितनी होती है आठ होती है और इनका का खुट्बान के अंदर सुने होगी काहनी या पिचर देखियों तो डाकण वर्डशुनाओं डाकण चुड़ेल देखी आपने अंग्रेजी माध्यम के बच्चे देख रहे हैं जिसको भोलते गोश्ट देखा होंगा और अपने देशी माध्यम के देख रहे हैं तो आपने निकलते हैं अब मैं आपको निकाल के देख नहीं सकता कि कैसे होते हैं लेकिन आप इमेजिन करो कि डाकण के दांत होते हैं वो साइड से निकले वे होते हैं वो साइड से दो दात निकलते हैं तो आपके पास यह जो दूसरा पोर्शन है यह भी इसी तरीके का है ऐस करते हैं एक इधर एक होती है तो यह होता है आगे से दात निकलते है अब रदनक की संख्या अगर बोलू हम आपसे कि क्या होगी तो रदनक कितना होगा रदनक होगा सुनना जब सब द्यान से एक इधर, एक इधर कितने हो गए? दो दो उपर, दो नीचे कितने हो गए टोटल? चार दात हो गए तो ये रदनक दात होते हैं क्या बोला मैंने? इस्थाई दात चार प्रकार के होते हैं सबसे पहला वाक्या है करतंग, करतंग कितने होते हैं, एक जबडे के आदे भाग में दो, तो उधर भी कितने हो जाएंगे दो, उपर दो, उपर चार, नीचे चार, कितने हो गए टोटल, आठ हो गए, इनका कारे क्या होता है, करतंग का बोजन को तोड़ना, दूसरा पुरा चीर देते हैं, तो बोजन को चीरने फारने का कारे किसका होता है, रदनक दातों का होता है, ये बोजन को क्या करते हैं, चीरने फारने का कारे करते हैं, तो चीरने फारने का कारे बोजन को किसके द्वारा किया जाता है, रदनक दातों द्वारा किया जाता है, ये ब परकार के दातों पराते हैं तीसरे परकार के जो दातों परोटें आपके पास कि ये जो दो दाउत है इन दो दातों का बोला जाता है ओंगrieजी थाथ में बोलते हैं अगर्चवन्नक यानी प्रीमुलर ठीक है, फैंट है से अब देखिए, यह अगर्चवन्नक क्या होते हैं, यह तो बता दूं, आपको संख्या पूछले अपन से, तो संख्या पूछले तो क्या करेंगे यह है आपके पास अगर्चवन्नक. ये मानलो है अगर चवंणक आपसे पूछले बताओ अगर चवंणक की संख्या क्या होगी तो अगर चवंणक की संख्या क्या होगी देखो भाई, दो इधर होते हैं दो इधर होंगे, चार उपर, चार नीचे टोटल किते हो गए हैं? आठ तो अगर चवरनक की संख्या कितनी हो जाएगी टोटल आठ हो जाएगी आपके पास अगर चवरनक किते होते हैं टोटल आठ होते हैं आपके पास यह हमार को ध्यान रखना है अगली बात अगर चवरनक की काम क्या होता है तो अगर चवरनक और आगे में आपको चवरनक बताओंगा दोनों का काम एक साथ बता दूंगा तो इसके बाद में जो last के तीन बचते हैं ये जो last के तीन है इन last के तीन का कारे क्या होता है और ये last के तीन को अपन बोलते क्या है तो important है इनके बारे में ध्यान रखना है ये जो last के तीन होते हैं इन last के तीन को बोला जाता है molar इनको बोलते हैं चवरनक बोला जाता है हिंदी के अंदर क्या बोलते हैं इनको हिंदी के अंदर बोलते हैं चवरनक क्या बोलो जाता है friends इनको बोला जाता है चवरनक और अंग् में इनको बोला जाता है निव की संख्या कर गया फिर अंकी संख्या कितनी होती है 3 होती है क्या वह भूला मैं क्या भूला 6, 6 और 6 टोटल किते हो गए, आपके पास 12 हो गए, तो ये 12 चवंडक हो गए, अब देखिए चवंडक और अगर चवंडक का कारे क्या होता है, तो इन दोनों का कारे जो होता है, इन दोनों का कारे आपके पास होता है, बोजन को पीसने का, तो बोजन को पीसने का कारे किसका ह होता है आप पीछे लेके जाते हो ना बोजन को पीसने काया 한번 जब भी भोजन को आगे से टूट गहा और जब पीछने के लिए आप पीछे ले Butani और एक आते हैं करती है तोई बोजन को पीछने का काम करती है वापस सुना पूरी बात मैंने क्या बोला है इस्थाई दाओं चार प्रकार के होते हैं करतंक रदनक अगर्चवणनक चवणनक करतंक की संख्या कित्ती होती है आगे के जो दो दाओं होते हैं वो करतंक होते हैं 2 इदर 2 दर 4 चार उपर 4 नीचे टोटल हो गए 8 इनका काम क्या होता है बोजन को तोडने का फिर होता है रदनक वो डाकन वाले जो निकलते हैं दो उपर दो नीचे चार हो गए इनका काम क्या होता है चीरने फाडने का फिर होता है अगर चवन्नक अगर चवन्नक क्या होता है ये जो तीन दो दाते इधर दो दान उदर है, चार, चारो चार टोटल किते हो गए, आठ, फिर आते हैं चवन्नक, चवन्नक आते हैं, तीन दात लास्ट के, तीन इदर, तीन उदर, तो टोटल किते हो गए, छे, छे और उपर, छे नीचे किते हो गए, बारा, इनका काम क्या होता है, इन दोनों का काम होत यह जो अंतिम दाथ है चवणक का मोलर का कि इसको अपन बोलते हैं अपकल डाठ अकल डाठ जिसको बोलते हो और अकल डाठ जिसको बोलते हो वे यह तूथ आया वह प्रशन है विजडर्म तूथ किसको कहा जाता है तो अकल डाट या बुद्धी दाथ या विजडर्म तूथ किसको बोला जाता है